Hello viewers, welcome back to Kusum's kitchen. Rainy season आ गया है और मार्केट में एकदम सॉफ्ट और ग्रीन भिंडी और Okra मिल रहा है। और आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ भिंडी दो प्याज़ा की रेसिपी। एकदम मसालेदार और बहुत ही टेम्पटिंग है। मेरे घर में, मेरे फैमिली में और मेरे फ्रेंड्स को ये रेसिपी बहुत पसंद है। भिंडी की सब्ज़ी इस तरह से अगर आपने बना लिया, ट्रस्ट मी, अगर आप भिंडी खाना पसंद करते हैं तो भिंडी की ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। शुरू करते हैं रेसिपी को, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। और हाँ, अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। भिंडी की सब्ज़ी बनाने के लिए आधा किलो भिंडी को मैंने वॉश कर लिया है और उसके साइड्स को हटाकर बड़ा बड़ा कट कर लिया है। यहाँ दो बड़े प्याज और अनियन है, जिसमें से एक को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप किया है और ये जो दूसरा वाला है इसे मैंने बड़े साइज़ में डाइस कर लिया था और इसे हम अलग कर लेंगे। यहाँ दो टमाटर और दो इंच जिंजर और साथ ही मैंने तीन चार लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। इनका हम प्योरे बनाएंगे। तो टमाटर को, जिंजर और गार्लिक यानी कि अदरक और लहसुन को इसके साथ हम डाल करके ग्राइंड कर लेंगे। गार्लिक हमें ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसका ग्राइंड करके प्योरे बना लेते हैं और प्योरे रेडी है। यहाँ एक पैन में मैंने ले लिया है एक चम्मच ऑयल और जैसे गर्म होता है इसमें हम भिंडी डाल देंगे और इसे कुक करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। और इस भिंडी को कुक करने में हमें लगेगा around six to seven minutes. और बीच बीच में आप इस तरह से चलाते रहें, आपको लगने लगेगा थोड़ी देर में इसका कलर चेंज हो जाएगा। और भिंडी जो है ये देखिए थोड़ी सी क्रिस्पी होने लगी है, थोड़ा सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसे पेन से बाहर निकाल लेंगे और मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक पेपर पर। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से भिंडी हमारी कुक हो चुकी है। सेम पैन में मैंने फिर से वन स्पून ऑयल ले लिया है और इसमें जो हमने डाइस किया हुआ अनियन था वो डाल दिया है। हमें इसे ट्रांसपेरेंट होने तक कुक करना है, तो आप इसे कंटिन्यू चलाते हुए हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए कुक कर लें और इसे हम बाहर निकाल लेंगे और जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो इसी में रह जाएगा। सेम पैन के अंदर जो ऑयल बचा हुआ था उसी में मैंने फिर से एक चम्मच ऑयल ऐड कर लिया है। इसमें हम डालेंगे one and half spoon cumin seed और जीरा। जीरा जैसे क्रैक होता है, यहाँ मैंने ग्रीन चिली ऐड कर दी है दो से तीन। और ये है जो हमने बिल्कुल बारीक कटा हुआ अनियन था उसे डाल दिया है। और अब हम इसे बिल्कुल गोल्डन हो जाने तक फ्राई करेंगे, कंटिन्यू चलाते हुए हाई फ्लेम पर।
इससे हमारी जो भिंडी है उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, एक डिफरेंट टेस्ट आने लगता है जब आप जो अनियन होता है उसे थोड़ा सा गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। तो आप एक बार ट्राई करें, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। जैसे ही अनियन यहाँ पे गोल्डन हुआ, इसके अंदर मैंने टमाटर, लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। इसी में हम डाल देंगे हल्दी पाउडर हाफ स्पून और सॉल्ट हाफ स्पून। अब हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। तो इस प्रोसेस को लगेगा तीन चार मिनट। और फ्लेम को मैंने यहाँ पर लो टू मीडियम रखा हुआ है, क्योंकि हमें पता है कि जब भी हम स्पाइसेस को भूनते हैं, जितना लो फ्लेम पर भूनते हैं उसका टेस्ट उतना ही एनहेंस होके आता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि जब भी आप ग्रेवी बना रहे हैं, कोशिश करें लो फ्लेम पर ग्रेवी बनाएं। जैसे इसमें से ऑयल सेपरेट होता है, इसमें मैंने two spoon red chilli powder और टू स्पून धनिया पाउडर और कोरिएंडर पाउडर डाल दिया है। एक मिनट के लिए फिर से हम इसे भून लेंगे ताकि इसका जो रॉ टेस्ट है वो चला जाए। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने सोते किए थे अनियन और प्याज, और इसी में हम डाल देंगे जो भिंडी हमने कुक की थी, और कर लेंगे हम इसे मिक्स। तो आप देख सकते हैं एकदम से जो भिंडी है वो बहुत ही डिफरेंट, एकदम मसालेदार, स्पाइसी दिखने लगी है। पर आप इसमें स्पाइसेस अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट। माइंड में रखें, हमने जब ग्रेवी बनाया था तब भी हमने सॉल्ट डाला था, और आधा चम्मच अमचूर पाउडर और dry mango powder half spoon. बस अब इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसे कवर कर देंगे और टू मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे, जिससे जो हमारे सारे स्पाइसेस हैं उनके सारे फ्लेवर, सारे अरोमास अच्छे से एक दूसरे से घुल मिल जाए। टू मिनट के बाद मैंने ढक्कन ओपन किया है। आप देख सकते हैं भिंडी काफ़ी अच्छी दिख रही है, बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। यहाँ भिंडी को एक बार चेक कर लेंगे, ये अच्छे से कुक हो चुका है। तो दबाने से ये इजीली टूट रहा है। गैस को बंद कर देंगे और सर्व करेंगे एक सर्विंग प्लेट में। I hope आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। नहीं किया है तो विंडो के जस्ट नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे प्रेस करके मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस भिंडी को आप गर्मा गर्म पराठे या चपाती के साथ सर्व करें।